तो कॉंग्रस ने लिस्ट जारी कर दी है और इस लिस्ट में हर्याना के CLP लीडर भुपेंद्र सिंग हुड़ा का नाम भी शामिल है भुपेंद्र सिंग हुड़ा का दिल्ली चुनावों को लेकर क्या कुछ कहना है सुनिए स्टाप प्चार के रूप में उत आरा जा रहा है कॉंग्रस की तरफ से विद्दर सिंग हुड़ा को जम्मेदारी दीगी है विद्द्र सिंग हुड़ा है पुड़ा साथ देखते हैं कि काफी एहम हो गए हैं दिल्ली के चुनाव और जिस तरह से जम्मेदारी आपको भी दीगी ये स्टाप चारक के तोर पर तो आहम भूमिकर रहने में देखो सारे चुनाव एहम चुनाव होते हैं और दिल्ली का चुनाव भी एहम चुनाव है और लोगों और जान कॉंगर्स की और लगता है इस तरह से आमादमी पार्टी दावा करती है कि उन्होंने ब्रस्टाचर मुद किया है और विकास की बाते हैं तो कहीं नगी आप देखते हैं कि बाकी राज्यों में जिस तरह से हलांकि चुनाव पार्टी लड़ी उतना प्रसा से देखते हैं कि क्योंकि सेंटर में एक बड़ी ताकत के रूप में उबरा हलांकि बाकी स्टेट्स में जिस तरह से कई पर जगह पर पिचलती हुए नजर आई या सीए का मुद्धा रहा दारा तीन सो सतर उनका कोई फायदा मिल पाएगा या नुक्सानी होगा वहां जार कर दो कि रहें कि एंथा करें जाए कि इस तरह उनका यह पूरा कि दावे कि वायदे किये वह कहीं ने सीजिवार के समय से काम हुआ था उन सीजों को आगे बुना आदे नजर आई हैं कल से दिल्ली में जाकर के परचार की रहा पुरी रूप रिका संभालेंगे और आगे का जो पूरा विदायकों की जिम्मेदारी है कल से लगनी तेह होगी वीडियो जनल से भी जनल से भी जनल के सासुमी जोशी जन्ता टीवी चन्री को